अब हमारा चैप्टर का नाम क्या है Final Account Final Account और इसी चैप्टर को हम Soul Proprietor Final Account भी कहते हैं सर इस Final Account में हम क्या-क्या सीखेंगे और कैसे सीखेंगे First of all आपको अगर मैं थोड़ा सा Remind कराओ तो आपने सबसे पहले जो हमारा Account का step होता है उसे हम सबसे पहले करते है जर्नल जर्नल इंट्री के बाद हमारा अगला स्टेप आता है लेजर लेजर के बाद हम अगला स्टेप करते है ट्राइल बैलेंस ट्राइल बैलेंस के बाद नेक्स स्टेप जो होता है हमारा वो होता है फाइनल अकाउंट final account देखिए अब अब ध्यान से देखिए अब journal पहला step, second step, third step और final account journal के अंदर आपने क्या करा था journal source of documents से 11th class में सीखा था क्योंकि आपको अच्छे से जानते हो आप अगर मैं simple सा question पूछू आप एक businessman हो और आप मुझे as an accountant अपने पास रखोगे जब आप मुझे अपने पास as an accountant रखोगे तो आपकी क्या उम्मीद होगी मुझसे मैं आपके पास job करूँगा तो आपकी क्या उमीद होगी कि आपके मैं सारे business का अच्छे से हिसाब किताब बना के रखूँ सारा detail में accounting करके रखूँ अगर detail में accounting नहीं करूँगा तो आप मुझे उसी दिन नौकरी से निकाल दोगे और आप मुझसे बार बार पूछोगे बोलोगे भाई बताओ कितना profit हुआ कितना पैसा कमाया कहां गए इतने पैसे दिन भर काम कर रहे हैं सारी detail दो तो मुझसे यह सारी चीजे पूछोगे तो basically मैं पहले जर्नल करूँगा जर्नल करने के बाद मैं laser करूँगा आपके दुकान में जब मैं काम करूँगा और फिर trial balance करूँगा trial balance एक तरीके से जैसे चाई की छन्नी है ना तो वो छन्नी है समझ लो बस यहां और यहां जो गलती है उस गलती को trial balance ढूंड के निकाल देता है अब जब यह गलती निकल ही गया हमारा यहां पे आके तो आप मुझे पताईए trial balance से गलती निकल गया तो अब इससे जो मैं आपको net profit यानि बिजनस का जो मैं net profit आपको बताऊंगा या बिजनस का आपको मैं balance sheet बना के दूंगा उसमें गलती होने के chances 1% रह जाता है क्योंकि जो यहां error होगा यहां error होगा यहां पे हट गया इसके बाद final account तो final account हमारा accounting का सबसे last stage होता है और हर एक बिजनस मैं जानना चाहता है हमारा profit कितना है तो हम उसे profit बनाएंगे हमें journal नहीं सीखना laser नहीं सीखना, trial balance नहीं सीखना हम सीधा final account की बात करेंगे और बड़े अच्छे से समझ में भी आएगा चलिए final account में समझने से पहले final account में हमारे कितने तरीके के account बनेंगे, account को न basically laser भी बोलते है तो हम final account में क्या क्या चीज़े बनाते हैं, वो देखते है सबसे पहले हमारा होगा trading account trading account trading account सबसे पहले होगा हमारा trading account सर ये trading account क्या होता है बिलकुल बताऊँगा, चिंता मत करो trading account के बाद next account जो बनेगा, वो बनेगा profit and loss account profit and loss account सर ये profit and loss क्या होता है इसके बारे में भी आज discuss करेंगे कैसे बनता है और क्यों बनाए जाता है last में होगा हमारा balance sheet balance sheet balance sheet समझे बात को जी सर trading account अगर आपको सीखना है न तो जो मैं बोलूगा वो समझना पड़ेगा trading account सीखने के लिए आपको सबसे पहले direct expense की जानकारी होनी चाहिए direct expense की जानकारी होना चाहिए सर ये direct expense क्या होता है चिंता मत करिए आप सब बताऊंगा मैं यहां पर और profit and loss के लिए आपको indirect expense की जानकारी चाहिए indirect expense की जानकारी चाहिए अगर आपको direct expense और indirect expense समझ में आ जाए तो आप ट्रेडिंग अकाउंट और profit and loss अकाउंट को बनाने के लाइक हो जाओगे आराम से बना सकते हो सर ये direct expense ट्रेडिंग अकाउंट की आप जब बात कर रहे हो तो ट्रेडिंग अकाउंट हम बनाते क्यों है इसका बनाने का main purpose है हम यहाँ पे gross profit निकालेंगे या फिर loss निकालेंगे दो चीजे होगा या gross profit निकलेगा यहाँ से result या और net profit और सर इस profit को निकाल के हमें करेंगे क्या इस profit का इस्तिमाल इस वाले अकाउंट में होगा यहाँ से जो answer आएगा उसका इस्तिमाल इस account में करेंगे इसमें जैसे ही इस्तिमाल करेंगे तब हम यहाँ बना पाएंगे net profit निकाल पाएंगे हम यहाँ से net profit या net loss net profit या net loss समझ में आ रहा है अभी तो कुछ समझाया ही नहीं है आपको अच्छा अब net profit and net loss का क्या करेंगे इसका इस्तिमाल balance sheet के अंदर करेंगे और balance sheet क्या होता है balance sheet basically हमारे business में कितने liability है करजा और हमारे business में कितने assets है इन दोनों के बारे में बताता है और यही assets is equal to liability अगर आपका आता है तो answer आपका ठीक हो जाता है तो हमें एक trading account trading account सीखने के लिए आपको पहले direct expense जानना होगा और P&L सीखने के लिए मैं इसको P&L बोल रहा हूँ ठीक है न profit and loss को तो profit and loss सीखने के लिए आपको indirect सीखना पड़ेगा जी बिल्कुल ठीक अब देखते हैं हम आगे एक example लेता हूँ मैं आपके सामने और इस example के अंदर मैं आपको समझाने की कोशिस करूँँगा कि direct expense क्या है और indirect expense क्या है आप अच्छे से बस देखिएगा और observe करिएगा मान लेते हैं आप मुझे बताईए factory मैं कॉनट प्लेस में लगा सकता हूँ क्या मैं CP में चाहता हूँ एक factory लगाऊं और इतना धुआ करूँ वहां पे कि कोई कॉनट प्लेस में बचे ही न क्या मुझे government permission देगा factory मैं अपना factory CP में लगाना चाहूँ तो बताईए क्या government permission देगा जवाब है नहीं देगा government परिशान है इतना क्यूं देगा मैं अपना office खोलना चाहता हूँ एक office और मैं office कॉनट प्लेस में open करना चाहता हूँ मैं और office मेरा CP में office है न ये तो office कहाँ पर CP में open करना चाहता हूँ तो क्या government हमें office open करने दे सकता है government क्या CP में तो मैं office open करी सकता हूँ सर factory क्यों नहीं कर सकते government कहती है factory को आप ऐसी जगहे पर रखें जहां से जहां पर आस पास खुला area हो वहां पर pollution हो भी जाए तो किसी human being को परेशानी ना हो चाहे noise pollution हो चाहे आपका air pollution हो लेकिन control फिर भी करना है आपने ठीक है अच्छा सर और बाते बताईए मुझे और बाते बताते हैं तो factory generally आप किराये पर नहीं लेते आप कहीं दूर में जैसे की नोईडा गुडगाओं बिल्कुल खाली खाली जगह है वहां पर जाके अपनी factory को establish कर दोगे और factory से माल बनाओगे फटाफट और कहां लेके जाओगे CP में ग्राहक पता है कहाएंगे ग्राहक कहाँ पर आएंगे बताईए जी ग्राहक कहाँएंगे जी ग्राहक आएंगे हमारे पास office में अगर factory में कभी देखा है आपने के ग्राहक आते हुए मैं जहाँ पर हूँ यह पितम पुरा है मेरे side में एक bitania का factory है जो bitania biscuit है उसका factory है मेरे side में बहुत पुराना है अब तो office ही रह गया अगर मैं जाओं वहाँ पर बोलू भाई एक मुझे बिटैनिया का गुड़े दे दो एक बिस्किट तो मुझे भगा देगा कहेगा नहीं भाई हम नहीं देते गुड़े उड़े अब जाओ दुकान से लो दुकान पर मिल जाएगा तो फैक्टरी से कभी भी समान नहीं बिखता समान हमेशा ओफिस या आउटलिट से बिखता है सर फेक्टरी के बारे में और भी बाते बताओं फेक्टरी में देखो जो लाइटे होती है ना देखो फेक्टरी में लाइटे भी है देखो थोड़ी पेंटिंग मेरी जरूर खराब है लेकिन बस समझा जरूर दूँगा फैक्ट्री में लाइटे भी है और फैक्ट्री के अंदर हमारा वर्कर भी होगा ये वर्कर और ये वर्कर कैसा होता है बड़ी हैरानी होती है मैं देखता रहता हूँ worker कैसे होते हैं मैं देखता हूँ बड़े suitwood पहन के बड़े अच्छे से कपड़े नहाद होके जाते हैं lunch वगरा लेके lunch भी तो आजकल fashion वाले टिफिन आगे हैं पता ही नहीं चलता है मजदूरी में मजदूरी में लगने के बाद क्या करेंगे वो वो फिर से आपका साम में जब उनका shift खतम होगा हाथ वाद धोके फिर तयार होके फिर घर आएंगे चाहिए कि ये फैक्टरी में काम कर रहा है हालात तो यह है यानि फैक्टरी के अंदर जो है वो मजदूरी करने जाता है मजदूरी करने जाएगा और जो मजदूरी करता है उसको दिया जाता है वेजिस जो मजदूरी करता है उसको क्या दिया जाता है जानते हो wages दिया जाता है अच्छा और बताइए कुछ नई बाते चलिए factory में जो light जलती है ना यह light जो है यह बड़े बड़े power के जैसे कि 440 वोट का आपने song सुना होगा 440 वोट वाला तो वही 440 वोट का वहाँ पर इस्तमाल होता है घर में 220 20 वोट का है आप सुच में उगली डाल के देखना थोड़ी देर बाद ठीक हो जाओगे चिंता मत करना लेकिन factory में ठीक नहीं होगे बिलकुल बस सब कुछ ठीक हो जाएगा कुछ नहीं बचेगा तो यहाँ पे मैं बात करूँ factory में जो यूज होता है बहुत हैवी स्विच यूज होता है पावर तो यहाँ पे बिजली का बिल को electricity बिल की बेज जती मत बोलो factory का बोलो गए ने कि electricity बिल आया तो बेज जती महसूस होता है भाई हम electricity तो घर ओफिस वाले यूज करते हैं यहाँ पे जो बिल आता है उसको बोलता है electricity bill electricity bill यहाँ पे भी light लगा देते हैं चलो रंग भी रंगी light लगा दी और यहाँ पे जो होता है न वो क्या होता है पता है पावर अच्छा ठीक है factory के अंदर manufacturing जादा से जादा होता है manufacturing होगा या फिर उसके अंदर process होगा काफी सारे चीज़ होती है factory से idea लग सकता है हमें तो factory के अंदर ना समान जो खरीदा जाता है ये देखिए यहाँ से factory के अंदर जो समान आएगा ना वो कहीं बाहर से आएगा दो जगह से आ सकता है या तो इंडिया से आ सकता है इंडिया से तो इंडिया से जब समान आएगा तो तीन हमारे पास रास्ते है समान को ले जाने का by air आ सकता है अरे factory के अंदर नहीं आएगा मतलब factory से दूर जहाँ पे हवाई अड़ा होगा जहाँ आपका airport होगा वहाँ तक तो आएगा वहाँ से हम ले आएगे या by ship आ सकता है अगर आपका ऐसे जगह पे है factory या by bus आ सकता है और train से भी आ सकता है by road, by ship और by air तो अगर आपका मान लेते हैं कि ये आ रहा है by road और ये factory में माल जाने वाला है तो ऐसे situation में जब factory में माल जाने वाला है तो इसको हमें देना पड़ेगा समान तो यहां रखेगा ही रखेगा और इसमें इसको किराया देना पड़ेगा इस किराये को पता हैं क्या बोलते हैं इस किराये को जो इसे देना पड़ेगा उसे बोलते हैं carriage carriage और क्या बोलते हैं sir और बोलते हैं cottage cottage और क्या बोलते हैं सर और बोलते हैं इसको हटा देते हैं इंडिया थोड़ा दूर कर देते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा काट ओहो कैरिज भी मिट गया काटेज और क्या बोलते हैं फ्रेट जो ये देखो ये गाड़ी जा रही है इसको यहाँ पहुंचाएंगे तो इसको गाड़ी वाले को पेट्रोल का खर्चा सब किराया देना पड़ेगा तो उसको ये तीन नाम से जानते हैं लेकिन वही चीज मान लेते हैं कि ट्रेन से आए अब ट्रेन कैसे बनाएं अब पता नहीं ट्रेन कैसे बनेगा मैं तो यही बना देता हूँ ये ट्रेन में बहुत सारे टायर है ये ट्रेन है ठीक है ये लो ट्रेन बन गई train से यही समान आएगा तो इसको हम carriage और cartridge नहीं देंगे इसको देंगे octree इसको देंगे octree तो देखिए factory में जब समान आता है जब factory में समान आएगा अगर गाड़ी से आएगा तो freight carriage और cartridge दिया जाता है और जब train से आएगा न तो वहाँ पर बड़े builti वगरा होते हैं जिसको octree बोलते हैं builti वगरा वो दिया जाता है air से आएगा तो normal आपका उसको हम बोलते हैं इसको traveling expense भी बोला जाता है यह ध्यान रखिएगा इसको traveling expense भी बोलते हैं चलिए और बात करते हैं यहाँ पर आ गया अगर outside इंडिया हो तो outside इंडिया हो तो हाँ ठीक है outside इंडिया outside इंडिया क्या कह रहे हो सर्व outside इंडिया हाँ जी अगर outside इंडिया हुआ तो outside इंडिया देखो कैसे हो सकता है China से माल आता है इंडिया में Japan से माल आ सकता है USA से माल आ सकता है Pakistan से नहीं आ सकता Pakistan को तो हम बेच सकते हैं ठीक है ना China से माल आ सकता है अब ये marker मेरे हाथ में है Very simple सा example ये marker है ये marker मैं 20 रुपए का खरीदता हूँ अगर ये marker मैं China में जाओ ना लेने तो हो सकता है 5 रुपए में दे दे तो ये 5 रुपए के दे सकते हैं मुझे तो आप देखिए मैं ऐसा करता हूँ China से माल खरीद के और अपने factory में रखूँगा इसके wrapper wrapper change करूँगा और बेच दूँगा तो 5 रुपए का China से लाया 1-2 रुपए wrappering किया और 20 में बेच दिया तो मुनाफ़ा देख रहे हो कितना है मुनाफ़ा करीबन करीबन हमारा 100% के बराबर हो जाता है 10 का समान 20 में भी करा है लेकिन अगर मैं अपने factory में बनाऊँगा ना तो 18, 17, 18 का तो company को ही पड़ेगा और ये अब बेचेगा 20 रुपए का तो बताओ इसको क्या फाइदा होगा इसलिए तो factory वाले बोलते है सरकार और कोई कुछ बोलता रहे हमारा मुनाफ़ा कम ना हो जाए और मुनाफ़ा कम ना हो जाए इसलिए वो क्या करते है चाइना से इंपोर्ट करते है लेकिन फिर भी public बोलती आजकल तो अवेर हो गए है Chinese made in China देखते है इसे नहीं लेंगे भाई यह चाइना का समान है चाइक कितना भी सस्ता हो है ना लेकिन government भी बड़ी चलाग है government क्या करती है government क्या करती है government की चलागी देखिए government बोलता है जाओ China से माल लेके आओ मैं गया और मैं China से माल लेके आया लेके आया लेके आया बीच में government ने पकड़ लिया इदर इदर कहां से समान लेके जा रहे हो मैंने बोला जी चाइना से लेके आ रहे हैं भारत में बेचेंगे और क्या वो लग कितने का लेके आयो मैंने बोला पांच रुपे का लेके आए सर इस पर बोला कि इंडिया में कितने का बीस रुपे का यहां का जो गौर्मेंट होगा वो फटा-फट से चेक करेगा इसका प्राइज इंडिया में बीस और फटा-फट से इंडिया में कितने का बनता है इंडिया में बनता यह 18 का तो इस तरीके से देखा जाए तो गौर्वर्मेंट बोलेगा भाई तू चाइना से लेके आएगा तो ये फैक्टरी तो बंद हो जाएगी जब ये फैक्टरी बंद हो जाएगी एक दिन तो सारा का सारा जो है कंट्रोल वो चाइना का पास चला जाएगा हमें काम करते हैं तो पांच रुपे की लाग कोई बात नहीं पांच रुपे की लाग बहुत अच्छी बात है हम इसके उपर तेरा रुपे का टेक्स लगा देते हैं अब लेके आजा तू अंदर और बेच ले अब कितने का मुझे पढ़ी गए ultimately सरकार को देने के बाद 18 का ये भी कितने का बना रहा है 18 का और जो बाहर से चाइना से लेके आ रहे हैं वो भी 18 का ये भी 2 रुपे ये भी 2 रुपे तो गौर्मेंट इस तरीके से टेक्स लगाती है इस टेक्स को पता ही क्या बोलते है इंपोर्ट ड्यूटी इंपोर्ट ड्यूटी ठीक है न तो इंपोर्ट ड्यूटी अगर सरकार को नहीं पेड करोगे तो आप सब स्मगलर कहला होगे आप चाइना जाओ चाइना से कुछ भी समान लिया और सरकार को text मत दो you are smuggler तब आप smuggler कहलाओगे उस case में उसी को तब बोलते हैं smuggler ऐसा कोई गैर कानूनी चीज नहीं है सरकार को text दो सब ठीक रहता है अच्छा हमें माल इंडिया से खरीदना है तो ये ये किराया होता है इंडिया के बाहर से खरीदेंगे तो एक परकार का text भी देना पड़ता है जिसको बोलते हैं हम import duty ठीक है और जी सर और कुछ बाते बताईए ठीक है बताते हैं आपको यहाँ पे कई बार क्या होता है light चले गया तो वहाँ पे inverter नहीं होता है generator होता है office में inverter होता है वहाँ पे generator होता है कुछ तो coal वगेरा भी यूज़ करते है तो यहाँ पे आपका diesel वगेरा fuel यूज़ होता है fuel देख रहा है आपको fuel ठीक है fuel यूज़ होता है और सर और क्या इस्तमाल होता है यह भी बता दो और factory के अंदर देखा जाए fuel के साथ साथ और यहाँ पे जो माल बनाते हैं पेकिंग वगेरा करते हैं manufacturing expense manufacturing expense हाँ जी हाँ manufacturing expense तो यह कुछ खर्चे हैं आप imagine भी कर सकते हैं यहाँ पे यह चाई भी पिएगा यह भी खर्चा होगा बहुत सारे खर्चे यहाँ पे हो सकते हैं जो खर्चे हमारे factory के अंदर होते हैं उसी को direct expense बोला जाता है जो खर्चे हमारे factory के अंदर होते हैं तो उसको direct expense तो यानि जितने भी यहाँ पे खर्चे हैं जितने भी यहाँ पे खर्चे हैं उसको क्या नाम से जानेंगे हम direct expense अब मैं आपसे पूछता हूँ, बताओ, पावर का बिल आया, तो क्या होगा, सर, direct expense, मैंने ओक्टरी दिया, क्या होगा, direct expense, मैंने फ्रेट दिया, क्या होगा, direct expense, मैंने काटेज दिया, क्या होगा, direct expense, मैंने wages दिया, wages, मजदूर, मजदूरी का मतलब महनत से, जो कि physically work करते है तो मैंने इसको wages दिया तो क्या होगा direct expense होगा अच्छा, सर यहाँ पे सबको wages मिलता है क्या नहीं यहाँ पे salary भी मिलता है salary किसको मिलता है आपके factory में office तो होगा ही होगा office जब होगा तो कोई ना कोई manager भी रखोगे तो उसको क्या मिलेगा salary जब यहाँ पे दोनों तरीके के लोग मिलेगे ना जिसको wages भी दिया जाता है और salary भी दिया जाता है तो हम एक simple word में बोल सकते है salary, sorry, simple word में बोल सकते है wages and salary wages and salary, visual है proper आपको, ठीक है wages and salary salary, पहले word wages है, फिर word salary है, इसका मतलब factory से related है क्या सर, यहाँ पे नहीं मिलता, बिल्कुल यहाँ पे जो काम करते हैं न normally person, वो person पता है कैसे होते हैं, वो person टाइवाई लगा के आते हैं ऐसे ही घर वापस भी लोटते हैं, ऐसा नहीं कपड़े उपड़े बदलते हैं, तो यहाँ पे जो काम करेंगे उसको दिया जाएगा salary salary दिया जाएगा, क्या यहाँ पे मजदूर नहीं होगा, बिल्कुल होगा यहाँ पे भी मजदूर तो उसको दिया जाएगा wages तो sir wages यहाँ भी, यहाँ भी हमें कैसे पता चले अरे मैं अगर बोलू ना आपको, किस तरीके से देखो, बोलने का style होता है, अगर मैं बोलू salary and wages तो देखो सबसे पहले word क्या है, पहले word पे ध्यान दो तो first word जो है मेरा, वो है salary और यहाँ पे first word wages, तो जो पहला word अगर wages and salary है तो factory में मिल रहा होगा salary and wages है तो office में मिल रहा होगा अब माल बन के, यह माल बन गया, रास्ता बना देते हैं यह माल बन गया और बन के यहाँ जाएगा यह माल बन के यहाँ जाएगा है के ने फैक्टरी से सारा माल बनेगा और बन के जाएगा तो क्या यहाँ पे भी हमें ड्राइवर को पैसे देने पड़ेंगे गाड़ी का पैसा देना पड़ेगा किराया जी जो यहाँ पे देना पड़ेगा उसको क्या बोलेंगे कैरेज तो sir ये भी carriage और ये भी carriage अब मुझे एक बात बताना यहां से जो factory के अंदर यहां से ये माल अंदर आएगा और ये वाला जो है factory के बाहर जाएगा तो ये अंदर जब आएगा तो इसको बोलेंगे inward और जब ये बाहर जाएगा तो इसको बोलेंगे हम outward तो carriage inward जब मैं बोलूगा तो यहां का खर्चा है, carriage outward बोलूगा तो यहां का खर्चा है, बस आपको इतने simple से समझना है, salary और wages बोलूगा तो यहां का खर्चा है, wages and salary बोलूगा तो यहां का खर्चा है, अब बताना, loan पे ब्याज, loan लेने उने का काम discussion फेक्टरी में होगा या और बताओ चोटे मोटे जनल एक्सपेंस कर लिया है मैंने वह यहां पे होगा और इलेक्टिसिटी बिल यहां पे होगा और टेलीफोन का खर्चा यहां भी हो सकता है यहां लेकिन जादा तर यहां पे होता है रेंट रेंट बताओ यह वाला तो खुले आसमान बिल्कुल एकदम कुछ भी निया सस्ती जमीन लिए तो उसे रेंट पे लेके क्या फाइदा अपना लेके बनवाले किना रेंट नॉर्मली किसका होता है ओफिस का होता है तो रेंट बोला जाएगा तो यहां का खर्चा माना जाएगा तो कुछ खर्चे हैं जो कि ऑफिस में होते हैं और कुछ खर्चे हैं जो कि फेक्टरी में होते हैं जो ऑफिस फेक्टरी में खर्चे होते हैं वो सारा का सारा क्या क्या लाता है डायरेक्ट और जो ऑफिस में खर्चे होंगे उसको कहेंगे इन डायरेक्ट एक्सम बिल्कुल एक कोशन आये के सर सेलरी आये तो क्या होगा सिर्फ सेलरी है ना तो यहीं लिखेंगे सेलरी है तो यहीं आफिस में और अगर वेजिस है तो यहां सेलरी एंड वेजिस है तो यहां वेजिस एंड सेलरी है तो यहां अब मैं पूछता जाओंगा आप मुझे बताना मैंने commission paid किया salesman को तो बताओ factory में होगा या office में salesman को commission paid किया है बताइए salesman को commission paid किया है कोई बता सकते हैं मुझे चलिए फटा-फट बताइए salesman का commission कहा जाएगा salesman का commission office का होगा या factory का होगा जल्दी जल्दी बताइए एक query आया है मेरे पास sir doc dues अभी चर्चा करेंगे doc dues पे भी सारी बाते बताएंगे आपको अक्षे ने पूछा है अभी शेक ने पूछा है कि sir doc dues क्या होगा उसको बताएंगे कमेंट में जल्दी जल्दी बताइए आप case salesman का commission कहा का होगा office का होगा या फिर आपका factory का होगा office एक बच्चे का option आया है office बिल्कुल सही जवाब office का होगा तो office का खर्चा होगा तो आप मुझे ये भी बता दो ये direct expense होगा के indirect होगा अब बताएंगे अगर office का खर्चा है तो direct है या फिर indirect है एक और जवाब है मेरे पास commission paid salesman treated as by office बिल्कुल ठीक तो मैं simple सी बाते बताऊंगे अगर direct expense अगर office का खर्चा है तो indirect expense और indirect expense है तो कहा जाएगा P&L में factory का खर्चा है तो direct expense direct expense बनाएंगे तो कहा जाएगा trading account में अभी trading account क्या होता है P&L account क्या होता है हम बाद में समझेंगे पहले उसके अंदर क्या क्या चीजों से related है वो मैं बताना चाहता हूँ balance sheet को तो अभी side में ही रहने देते हैं balance sheet पे तो मैं भी चर्चा ही नहीं कर रहा हूँ वो बाद में करेंगे तो मैं कुछ expenses है जो मैं बोलूँगा और मैं पताता जाँगा जैसे की अभी एक बच्चे ने पूछा sir dog news क्या होता है dog news dog बोलते हैं बंदरगाह को बंदरगाह कहा होता है जहां पे ship से समान आता है तो अगर ship से समान आएगा तो ship से समान factory में आएगा CP में नहीं जाने वाला कभी भी ship से समान अगर मान लो मेरा कॉलकता में है तो यहां सीधा फेक्टरी में जरूर पहुंच सकता है तो जो डॉक ड्यूज होता है वो हमारे शिप का जो किराया होता है उसे हम डॉक ड्यूज भी बोलते हैं ठीक है बच्चे चलिए हाँ अब हम बात करते हैं कुछ खर्चे मैं बोलता हूँ फटा-फट से मन-मन में जवाब देना है मैंने बोला सिर्फ रेंट कहां का खर्चा है रेंट ऑफिस का खर्चा सेलरी एंड वेजिस पहले क्या है सेलरी ऑफिस का खर्चा Commission Paid to Salesman Office का Discount Allowed Office का खर्चा Telephone Expense Office का खर्चा Carriage Outward Carriage Word बोला है मैंने Office का सिर्फ Carriage बोलू तो Factory का Carriage Inward वो भी Factory का Inward मतलब यहां के खर्चा Fuel and Power Factory का खर्चा यानि Direct Expense Fuel and Power के बाद और क्या-क्या नाम याद करते हैं फटा-फट से Octree वो भी आपका Factory का Dog Deuce वो भी आपका Factory का और क्या हो सकता है Journal Expense या Miscellaneous Expense Journal Expense भी छोटे-मूटे खर्चे होते हैं Miscellaneous Expense भी देखो ऐसे समझते हैं Journal Expense और Sundry Expense भी बोलते हैं लिख देते हैं मेरे पास जगह नहीं बचा मैं लिख देता हूँ यहाँ पर Journal Expense Journal Expense या फिर Sundry Expense Sundry Expense या फिर Miscellaneous Expense या फिर Miscellaneous Expense क्या होता है घर में मैं डिली जाता हूँ मेरी मदर कहती है जब भी कभी बैठके बाते करते हैं तो मदर से बात होती है तो मेरी मम्मी कहती है आज कल का जवाना तो बड़ा बेकार हो गया है इतनी महंगाई बढ़ गई है हम पहले एक रुपे में पूरे महिने का खर्चा चला लेते हैं मुझे बहुत ताजूब होता है ये सुनके और होता होगा उसके बाद कहती है आज के टाइम पर 100 रुपे तो 10 रुपे के बराबर है 100 रुपे तो पता भी नहीं चलता सुभे सुभे कहा निकल जाते हैं मैंने पूछा कहा निकल जाते हैं रुपे किसको दे के आते हैं सुभे सुभे बोलता है सौ रुपे तो छोटे मोटे खर्चे में निकल जाते हैं अब मैं परेशान के भाई छोटे मोटे खर्चे कौन से होते हैं छोटे मोटे खर्चे कौन से होते हैं मैंने एक दिन पूछ लिया यह चोटे मोटे खर्चे कौन ऐसे फेक्टरी में चाय का खर्चा, मठी का खर्चा, चिप्स का खर्चा, कोई मांगने आ गया उसको दे दिया, भगवान को पूजा किया गर्बत्ती का खर्चा, तो ऐसे खर्चे को हम ना 10-10-20-20 रूपे के खर्चे हैं, तो इसको हम अलग से separate नहीं record करते हैं, इन सबको ब बोलते हैं, जर्नल एक्सपेंस, या संडरी एक्सपेंस, या मिसलेनियस एक्सपेंस, एक्सपेंडीचर नी, एक्सपेंस बोलेंगे, ठीक है, चलिए, ठीक है, बेड़ेट्स बताइए, बेड़ेट्स कहां जाएगा, फेक्टरी में या ओफिस में, सर जहां समान बिकेगा, वहीं bad dates होगा तो समान तो office में भिकेगा तो bad dates कहां कहा होगा अमारा office का जो की कौन सा expense माना जाएगा indirect और जाएगा कहां P&L में चलिए इतना तो हमें समझ में आ गया अब हमें क्या करना है आप सभी को clear है direct indirect अब जिसके doubt है वो पूछ सकते हैं मैं आप सभी के जवाब दे देता हूँ direct और indirect expense में कुछ भी query हो सिर्फ direct indirect P&L कैसे बनेगा ट्रेडिंग कैसे बनेगा balance sheet में क्या क्या करेंगे वो सब मैं सब बताऊंगा अभी सिर्फ direct expense क्या होता indirect आपको बस question में देखते ही समझ में आ जाना चाहिए एक point और है एक question ऐसा royalty on production production के उपर royalty दे रहे हो आप तो production के उपर जो royalty देंगे उसका खर्चा जो होगा वो profit and loss में डाला जाएगा लेकिन अगर royalty बहुत huge है हमने royalty दिया 10 सालों के लिए तो उसको write off किया जाता है time to time write off कुछ खर्चे balance sheet में कुछ P&L के अंदर ठीक है एक होता है हमारा trading expense sir trading expense यानि trading account तो ये रहा तो trading expense क्या होगा trading expense आएगा हमारा P&L में या इसमें तो trading expense है तो trading में ही जाएगा ना देखो trading का मतलब होता है वेपार और trading वेपार जो होता है वो यहां से तो नहीं हो सकता factory से वो वेपार होगा हमेशा office से तो trading expense जो है हमेशा याद रखना office का खर्चा होगा trading expense examiner बड़ा चालाग है trading expense trading expense ये वर्ड ऐसा है जो बच्चे maximum mistake गलती कर देते हैं इसको याद रखना है ठीक है what is the royalty on production अभी शेक royalty on production होता है कि जब कोई समान हम बनाते ना जैसे कि मान लो वैसे basically royalty क्या होता है कोई जो बहुत popular चीजे होती है उसको हम use करने के लिए royalty देते हैं जैसे समझो लाल किला लाल किला एक बहुत popular है अब मैं बोलू भाई लाल किले के वहाँ पर मैं कोई function करना चाहता हूँ तो उसके लिए जो मैं especially बहुत पैसा देना पड़ेगा वैसे तो होगा नहीं लेकिन especially बहुत पैसा देना पड़ेगा क्योंकि लाल किले पर तो जो पैसे दूँगा वो royalty होता है सेम ऐसे production में भी सेम ऐसे production में भी आपको के production पे आपका royalty जो होता है तो production का मतलब माल को बनाना और उसके लिए royalty जाता है क्योंकि आप देखोगे कुछ चीजों को जैसे मैं क्या बात करूँ मेरे पास अभी book नहीं है book होता तो मैं बता देता book देखोगे ना तो कुछ book एक ही writer के जो book होते हैं तो writer जो होता है जैसे माल लो मैं book J.R. Monga की book को मैं print करूँगा मैं बेचूँगा सारा मुनाफ़ा मेरा होगा बस मैं J.R. Monga को क्या दूँगा royalty दूँगा author जो होते हैं उनको royalty दिया जाता है इस तरीके से समझ लो अक्षे का message आया है कि सर एक बार journal expense और sundry expense और miscellaneous expense दुबारा समझादो मेरा phone आ गया था अरे ये सारी video आपको available होगी आपको मिलेगी चिंता मत करो आपका होगा आप back करके भी देख सकते हैं दूसरे बच्चे को परिशान मत करो आप फटा फट से note कर लीजिए जो note करना है हम ज़्यादा लंबी आज first class है वैसे भी थोड़ा मैं ज़्यादा लंबी class लेके bore नहीं करना चाहता कल की class में जब 9 बजे मिलेंगे एक्जेक 9 बजे आप सभी आ जाएं और जो नहीं भी आ सकते हैं आपको ये वीडियोज मिलेगी और बस कल मैं यही चर्चा करूँआ direct experience क्या होता है और indirect experience क्या होता है और कल मैं जो question कराने वाला हूँ उसका assignment already मैं send कर दूँँगा और कोई doubt है तो पूछ सकते हैं और कोई doubt है तो पूछ सकते हैं note करिए फटा फटा जो भी इसमें से ठीक लगे main main point को आप basically ये structure तो note ही करिए बाकि जो ये काटून और टून बनाया है इसको note करना है तो करिए नहीं तो बस समझाने के लिए है अपके ठीक है चलिए अगर किसी बच्चों को visual में problem है तो वो नीचे से अपना enhance कर सकते हैं यहाँ पर जाके quality को और फिर भी कोई visual में दिक्कत हो word ना दिख रहा हो तो comment में जरूर बताना ताकि मैं इसके उपर थोड़ा काम करूँ कुछ application में भी error आ सकता है मैं वो सारा check करा लूँगा चिंता मत करो कल तक बिल्कुल perfectly चलेगा कुछ बच्चे जो application पर देख रहे हैं आज वो तो application पर सारा नजर आएगा और जो बच्चे यहां देख रहे हैं उनको यहां पर नजर आएगा done note कर लिया नहीं करा तो आप pause करके कर सकते हो तो आज के लिए प्यारे बच्चो इतना ही हम next class में मिलेंगे यानि कल ठीक 9 बजे और इसके आगे to be continue हम करेंगे ओके ठीक है thank you so much good night अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़िए और यह सारा note अच्छे से करना है कल मैं assignment बेजूँगा और जो question करेंगे वो भी आपको मैं कोसिस करूँगा side में display करूँ और फिर आपको question भी करके दिखाऊ ठीक है प्यारे बच्चो thank you